नमस्कार, मैं कनिष्का रेक्सवाल और स्वागत है आपका एबी स्टार के बॉलीवुड धमाल में। शुरू करते हैं पहली खबर से। Shilpa Shetty की फैमिली के लिए ये मुश्किल भरा वक्त चल रहा है। उनके पति Raj Kundra porn video case में फंसे हैं। उनके अरेस्ट होने के बाद शिल्पा और उनके परिवार को सोशल मीडिया पर आए दिन ट्रोलिंग का शिकार होना पड़ता है। अब उनका रीसेंट वीडियो सोशल मीडिया पर आया है। इस वीडियो में शिल्पा खिलखिलाकर हंसती नजर आ रही हैं। लोगों ने इस वीडियो पर भी उनको ट्रोल किया है। राज कुंद्रा को लेकर किए गए कमेंट पर होस्ट ने मुंह तोड़ जवाब भी दिया। Shilpa Shetty के पति राज कुंद्रा को अब तक बोल माफ कीजिएगा बेल नहीं मिली है। इस बीच Shilpa Shetty अपनी लाइफ को लेकर ट्रैक पर लाने की पूरी कोशिश कर रही हैं। उन्होंने सुपर डांसर चैप्टर चार में वापसी कर ली है और वह सोशल मीडिया पर भी काफी एक्टिव नजर आ रही हैं। इस बीच एक चैट शो का टीजर सोशल मीडिया पर आया। इस चैट शो में शिल्पा गेस्ट के तौर पर आई थी। बॉलीवुड एक्टर नसीरुद्दीन शाह का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है। इस वीडियो में उन्होंने तालिबान की जीत पर जश्न मना रहे हिंदुस्तानी मुसलमानों की आलोचना की है। क्लिप में नसीर ने कहा है कि वह एक हिंदुस्तानी मुस्लिम है और हिंदुस्तानी इस्लाम दुनिया भर के इस्लाम से अलग है। खुदा ना करे कि ऐसा वक्त आए कि हम उसकी पहचान भी ना कर सकें। वीडियो क्लिप में नसीर कहते हैं, हालांकि अफगानिस्तान में तालिबान का दोबारा हुकूमत पा लेना दुनिया भर के लिए काफी फिक्र की बात है। मैं एक हिंदुस्तानी मुसलमान हूं और जैसा कि मिर्जा गालिब एक अरसा पहले फरमा गए हैं, मेरा रिश्ता अल्लाह मियाँ से बेहद बेतकुल्फ है। मुझे सियासी महजत की कोई ज़रूरत नहीं है। हिंदुस्तानी इस्लाम हमेशा दुनिया भर के इस्लाम से अलग रहा है और खुदा वो वक्त ना लाए कि वो इतना बदल जाए कि हमें उसे पहचानने में मुश्किल हो। नसीरुद्दीन इस वीडियो में उर्दू बोलते दिखाई दे रहे हैं। सोशल मीडिया पर यह वीडियो खूब वायरल हो रहा है। पंद्रह अगस्त को तालिबान ने अफगानिस्तान की सत्ता अपने हाथ में ले ली थी। भारत में कुछ मुस्लिम संगठनों ने तालिबान के अफगानिस्तान पर कब्जा सकारात्मक प्रतिक्रिया दी थी। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री से एक बार फिर से कोरोना की खबरें आने लगी हैं। फिल्म मेकर रूमा जफरी और उसके बाद कोरियोग्राफर फराह खान की कोविड रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। फराह खान को वैक्सीन की दोनों डोज लग चुकी हैं और उन्हें पूरी उम्मीद है कि वे जल्दी रिकवर हो जाएँगी। फारा ने अपने कोरोना पॉजिटिव होने की खबर लोगों को इंस्टाग्राम अकाउंट पर दी है। फारा खान ने रिसेंटली डांस रियलिटी शो को शूट भी किया था। उनका शाहरुख खान के साथ भी वीडियो वायरल हुआ है। फारा खान ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर लिखा है, मुझे हैरानी है कि क्या ऐसा इसलिए हुआ है कि मैंने काला टीका नहीं लगाया था। पूरी तरह से वैक्सीनेट होने पर भी दोनों वैक्सीन लगवा चुके लोगों के साथ काम करने के बावजूद मैं कोरोना पॉजिटिव हो गई हूँ। मैंने सबको बता दिया है कि जो मेरे कनेक्शन में आए हैं अपना टेस्ट ज़रूर करा लें। हालाँकि हो सकता है कि मैं किसी को भूल गई हूँ, प्लीज़ अपना टेस्ट करा लें और उम्मीद है कि जल्दी मैं ठीक हो जाऊँगी और अच्छी रिकवरी कर सकूँगी। दिग्गज अभिनेता दिलीप कुमार के निधन के बाद अब हाल ही में उनकी पत्नी सायरा बानो की तबीयत बिगड़ने की खबर आ रही है। बताया जा रहा है कि उन्होंने उन्हें अस्पताल में भर्ती किया गया है। मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। भर्ती कराए जाने के बाद उन्हें आईसीयू में शिफ्ट किया कर दिया गया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो एक्ट्रेस को पिछले तीन दिन से ब्लड प्रेशर से जुड़ी परेशानियाँ का सामना करना पड़ा था। सायरा बानो की उम्र 77 साल है और फिलहाल वो इलाज पर ठीक रिस्पॉन्स कर रही हैं। वहीं अभी तक उनके परिवार से इस बारे में कोई स्टेटमेंट नहीं आया है। बता दें कि कुछ समय पहले सायरा बानो को बड़े सदमे से गुजरना पड़ा था। उनके पति दिलीप कुमार का निधन अट्ठानवे की उम्र में लंबी बीमारी के कारण हो गया था। 7 जुलाई 2021 को दिलीप साहब के निधन की दुखद खबर आई थी। उसके बाद दुख में डूबी सायरा के सामने आई तस्वीरों में भी दिल तोड़ने वाली तस्वीरें आई हैं। उस दौरान सायरा का दुख शामिल होने के लिए बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़े कई लोग वहां पहुंचे थे। ड्रग्स मामले में चल रही पड़ताल के बीच कई नामी हस्तियों से पूछताछ हो चुकी है। वहीं बताते चलें कि इन दिनों केस, इन दिनों एक केस में एक्टर अरमान कोहली को नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एनसीबी ने गिरफ्तार कर लिया गया है। बीते रविवार को उनके घर में ड्रग्स मिलने के मामले में ये अरेस्ट हुए थे, जिसके बाद से लगातार कई चौंकाने वाले अपडेट सामने आ रहे हैं। हाल ही में इस केस में मुंबई की एक कोर्ट ने अरमान कोहली को 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। उन्हें मुंबई स्थित घर में ड्रग सीज मिली थी, इस वजह से उन्हें गिरफ्तार किया गया था। बता दें कि 28 अगस्त को अरमान के घर पर एनसीबी ने रेड की थी, जिसके बाद उन्हें पूछताछ के लिए ले जाया गया था। कई मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी बताया जा रहा है कि पूछताछ के दौरान एक्टर नशे में थे। हालांकि कोहली को नारकोटिक्स ड्रग्स और साइकोट्रॉपिक सब्सटेंस एक्ट के तहत पर बुक कर दिया गया है। इस केस में स्पेशल एनडीपीएस कोर्ट ने 1 सितंबर तक अरमान कोहली की एनसीबी, एनसीबी कस्टडी, माफ कीजिएगा, कस्टडी बढ़ा दी है।
वहीं आपको बताते चलें कि अजय को एनसीबी ने हिस्ट्री शीटर बताया है और उससे पूछताछ के दौरान ही अरमान कोहली को गिरफ़्तार किया था। बॉलीवुड की ऐसी ही कुछ तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहिए ABSTARNEWS के साथ। नमस्कार।